ओम शांती, पिछले अंक में हम सुन रहे थे ब्रह्मा कुमारी प्रकाश मनी जी के एक विशिष्ट व्यक्ति के निमंत्रन पर एहमदाबाद जाने का वरितांत, अब आगे ब्रह्मा कुमारी बेहनों ने उस व्यक्ति को यग्य प्रसाद भी दिया था और ग्यान चर्चा द्वारा पवितरता के लिए प्रेर्णा भी दी थी जब उस व्यक्ति ने ब्रह्मा कुमारी बेहनों की इस बात को सुना कि वे आर्थिक सेवा स्विकार नहीं कर सकती तो उन्हें बहुत अचम्बा हुआ उन्होंने मन में सोचा कि आज के जमाने में कौन व्यक्ति है जिसे पैसा प्यारा नहीं लगता हम सादुओं और महात्माओं को धन देते हैं तब वे तो उसे जट स्विकार कर लेते हैं और धन प्राप्त करके उन्हें हर्ष होता है परन्तु मैंने जीवन में पहली बार एक ऐसी धार्मिक संस्था और ऐसी बहने देखी है जो कहती हैं कि हम धन स्विकार करने में असमर्थ है सचमुझ इनका मन अनासक्त है इनके जीवन में त्याग है इन्होंने कुछ असूल अपनाए हैं ये बहुत ही उच आत्माए हैं वह ग्यान चर्चा और प्रैक्टिकल जीवन से प्रभावित होकर जब एहमदाबाद लोटे तो वहां से उन्होंने धन्यवाद का एक पत्र और एहमदाबाद में आने का निमंतरन पत्र लिख भीजा उसी निमंतरन को स्विकार करके ब्रह्मा कुमारी प्रकाश मनी जी एहमदाबाद गई थी इसकी शीगरी बाद ब्रह्मा कुमारी दीदी मनमोहिनी जी तथा रुकमने जी अपने लोकिक मित्र संबंधियों के निमंतरन पर कुंडला गई थी और वहां से लोटते समय उन्होंने देहली जाकर इश्वरी सेवा करने की योजना बनाई ब्रह्मा कुमारी संत्री जी, सती जी तथा प्रकाश मनी जी और ब्रह्मा कुमार अनंद किशोर जी तथा चंदरहास जी कलकत्ता में भी संबंधियों के निमंतरन पर गई थे ब्रह्मा कुमारी मनोहर इंद्रा जी तथा गंगा जी को देहली से निमंतरन मिला था ब्रह्मा कुमारी कमल सुंद्री जी का पूना में सेवार्थ जाना हुआ था इस प्रकार कोई यग्ये वद्स पूर्व में, कोई पश्चिम में, तो कोई उत्तर में, कोई दक्षिड में जाकर इश्वरी सेवा में तत्पर हो गए थे चौदा वर्ष ग्यान यग्ये के कुंड के भीतर योग तपस्या करने के बाद, बाहर लोगों के यहां जाने का उनका ये पहला अनुभव बड़ा अजीब सा था इस बारे में ब्रह्मा कुमारे कमल सुंद्री जी, जो वर्तमान समय मेरट में इश्वरी सेवा पर उपस्तित हैं, लिखती हैं क्या बताऊं सारे कल्प में वर्तमान जीवन एक बहुत ही अजीब जीवन है मैंने इस जीवन में चार बार जनम लिया है एक जनम तो जैसे सभी का होता है वैसे ही लिया इस जनम से मेरा अभी प्राए है शारेरिक जनम लेना इसके बाद माता पिता ने लालन पालन करके बढ़ा किया और फिर विवा कर दिया इसे मैं अपना दूसरा जनम मानती हूँ क्योंकि कन्या के लिवा एक घर से मरकर दूसरे घर में जन्म लेने के समान होता है विवा होने पर उसे एक प्रकार के माता-पिता से और माईके वालों से देहिक नाते तोड़कर पती से तथा ससुराल वालों से नया नाता जोड़ना होता है कन्या के समय का अलबेला, निश्चिंत, स्वतंत्र और पवित्र जीवन समाप्त करके अब उसका पराधीन, परतंत्र और चिंताओं से भरा जिन्नेवारी का जीवन प्रारंब होता है जिसमें उसे कदम कदम पर दूसरों की बातें सुननी पड़ती हैं और सेहन तथा त्याग करना पड़ता है ये दो जन्म तो प्राया हर एक नारी को इस कल्यूग विकारी संसार में लेने ही पड़ते हैं परंतु मैंने दो जन्म और इनके अलावा भी लिए आप सोचते हूंगे कि वह दो जन्म कौन से थे जब मैंने इश्वरे ग्यान प्राप्त किया तब वह मेरा एक नया जन्म था इसे मैं अपना नया जन्म इसलिए मानती हूं क्योंकि अब मैंने परमात्मा को पिता के रूप में अपनाया और मीरा की तरह विकारी संसार की रीती रस्म और लौक लाज छोड़ी अब परमपिता परमात्मा जो सद्गुरू के रूप में मिले तो सभी दहिक नातों को भूल कर उनके मामेकम शर्णम ब्रज्ज, सर्वाधर्मान, परितरज्य के मंत्र के अनुसार उनसे ही आत्मिक नाता जोड़ना पड़ा मेरे तो गिरधर को पाल दूसरा ना कोई, इस वचन को निभाने के लिए बुद्धी में एक पती व्रता नारी की तरह उस निराकार परमात्मा ही को मन में बसाया बाकी इस संसार के विनाशी नाते तता कर्मों के खाते भुलाने पड़े आज की कड़ी में बस इतना ही, अगली कड़ी तक ट्रस्टी बनने का अभ्यास पका करते रहें ओम शान्दू